CBSE Board Exam में हर साल Physics में हजारों छात्र फेल होते हैं। कई छात्र तो केवल इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि क्या पढ़ें या कैसे पढ़ें। आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं सवालों का जवाब देने वाला हूं और बताने वाला हूं कि इन लास्ट के कुछ दिनों में आपको Physics को कैसे प्रिपेयर करना है ताकि कम से कम पासिंग मार्क्स आ जाए। अपने एग्जाम को लेकर या प्राइवेट कैंडिडेट्स को लेकर अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप मैथमेटिक्स में वीक हैं, इसका एक कतई मतलब नहीं है कि आप Physics में फेल ही हो जाओ। ऐसे स्टूडेंट्स को सबसे पहले उन चैप्टर्स पर फोकस करना होगा जिसमें न्यूमेरिकल कंपोनेंट काफ़ी कम है। For example current electricity, optics, semiconductor, electromagnetic waves and dual nature of radiation and matter. अब यहाँ पर सवाल उठना लाजमी है कि जब साल भर पढ़ा ना हो तो अब इतने चैप्टर्स को पढ़ें कैसे, अब जबकि समय काफ़ी कम है। एक्चुअली ये सवाल गलत भी नहीं है। इतने चैप्टर्स को आप एनसीईआरटी पढ़ करके तो अब फिनिश नहीं कर सकते। इसके लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की हेल्प लेनी होगी। पैंडेमिक के बाद से बोर्ड ने Physics के सिलेबस को काफ़ी रिड्यूस कर दिया है और बोर्ड हर दो से तीन साल बाद क्वेश्चन रिपीट करता है। यानी अगर आपने पाँच से सात साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर भी कमांड कर लिया तो आप थर्टी प्लस इजीली स्कोर कर दोगे। PYQs करने का सबसे बड़ा फायदा ये भी है कि इसके जरिए आप स्वयं Important topics एंड क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई कर सकोगे। एग्जाम के लिए क्या पढ़ना है क्या नहीं, ये आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बेहतर कोई नहीं बता सकता। Exams Hub के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी हमने कुछ Important topics मेंशन किए हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हो सके तो एक बार इन topics को रिवाइज करने का प्रयास करें। जो फाइव मार्क्स क्वेश्चन लास्ट टेन ईयर्स में बार बार पूछे गए हैं, पहले उन्हें पढ़ें। न्यूमेरिकल में कमज़ोर हैं तो अब उसे रहने दीजिए। बिना Numericals के भी आप पासिंग मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स को करंट एंड Semiconductor में से किसी एक चैप्टर पर कमांड करने की सोचना चाहिए। अगर आप दोनों पर कमांड कर सकते हो तो और भी अच्छी बात है। और PYQ सॉल्व करके आप ऐसा कर सकते हैं। Optics बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है फॉर Board Exam, इसीलिए इसे नज़रअंदाज करने की गलती ना करिएगा। चूंकि Board Exam में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है, एनसीईआरटी पढ़ने के बजाय आप अपने नोट्स से पढ़ाई करें। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर कमांड कर चुके हैं तो बार बार रिवाइज करें, क्योंकि रिवीजन आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है। एग्जाम हॉल में पैनिक नहीं होना है, वरना जिस क्वेश्चन का आंसर पता है वो भी गलत करोगे। सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें और क्वेश्चन में जो पूछा गया है अपने आंसर को उसी कॉन्टेक्स्ट में प्रेजेंट करें, तभी आप सीबीएसई के स्टेप मार्किंग का फायदा उठा पाओगे। इन नटसेल Physics में आप अभी भी पास हो सकते हो, प्रोवाइडेड आप अपने बचे हुए समय को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करो।